साल 2019 में होने वाले लोग सभा चुनाओं को लेकर सभी राजनीतिक पार्टियां अपनी अपनी तैयारियों में जुटी हुई है ऐसे में मुलायम सियादों के छोटे भाई स्यूपाल यादों ने भी कमर कसली है लखनू में सियूपाल की सेकुलर मोर्चा द्वारा सदसता अभियान चलाया गया जिसमें मुख्यातिती के रूप में पहुँचे सियूपाल यादों ने अपनी नई पार्टी के नाम का ऐलान किया उन्होंने कहा कि नई पार्टी का रजिस्ट्रेशन चुनावायोग में हो गया है और पार्टी का नाम है फ्रगतिसील समाजवादी पार्टी लोहिया इस मोके पर कई दलों के लोगों ने स्यूपाल यादो के साथ मन्च साज़ा किया और सैक्रो लोगों ने स्यूपाल यादो की नई पार्टी प्रगत सील समाजवादी पार्टी लोहिया की सदस्ता ली लखनू में आयूजी सदस्ता अभियान में स्यूपाल यादों ने केंद्र और प्रदेश सरकार पर जम कर लिसाना साधा स्यूपाल यादों का कहना था कि सरकार अपने वादे पर खरी नहीं उत्री और सरकार की गलब नीतियों से सबी वरगों के लोग काफी दुखी है इसके साथ ही नोट बंदी पर मोधी सरकार को घेते हुए स्यूपाल ने कहा कि नोट बंदी से पूरे देश की अर्थव्यवस्था चौपट हो गई गरीब ब्यापारी और सभी लोग नोट बंदी से काफी परेसान हुए इस मौके पर उन्होंने पुर्ववर्ती अखिले सरकार में हुए कामों को भी गिनवाया